आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर का ऐसा नाश्ता जो हर किसी को बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगा और खाने में टेस्टी भी है। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर पराठा जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। एकदम फूले फूले पराठे हमारे बनकर तैयार होंगे, बिल्कुल भी ये फटेंगे नहीं और बहुत ही ज़्यादा नरम भी बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी सोनी फ़ूड स्टाइल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आलू मटर पराठा बनाने के लिए यहाँ मैंने दो कप आटा लिया है और एक चम्मच हम नमक डाल लेंगे या स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे, मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका आटा लगाएँगे। एकदम नरम आटा हम लगाएँगे, जैसे रोटी के लिए लगाते हैं, एकदम ऐसा हमें आटा लगाना है। मसल लेंगे इसे, थोड़ा सा तेल या घी लेंगे और इसे एक से दो मिनट अच्छे से हम चिकना कर लेंगे। तो ये बनकर तैयार है। हल्का सा हम घी का हाथ लगाएँगे और इसे ढक कर 20 से 25 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ये मैंने एक कप मटर लिए हैं, एकदम ताज़े मटर हैं, क्योंकि मार्केट में खूब सारे ताज़े ताज़े मटर आए हुए हैं। अब हम इसे पीस लेंगे, ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसे पीस लेंगे। तो ये मैंने पीस लिया है, इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाया है, इसका हल्का सा दरदरा पीस लिया है। अब एक पैन लेंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच हम घी डाल लेंगे। अब हम एक छोटी चम्मच इसमें जीरा डाल लेंगे। एक चम्मच मैंने बारीक कटी हुई अदरक ली है, भून लेंगे इसे अच्छे से। साथ ही साथ एक चम्मच मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है, वो भी डाल लेंगे। बारीक कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे जब मटर को पीस रही हैं तो साथ ही साथ मिर्च को और अदरक को भी आप पीस सकते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल लेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर डाल लेंगे। मिक्स करेंगे अच्छे से। और अब हमने जो मटर को पीस लिया है वो डाल लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ तीन उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको अच्छे से मैंने कद्दूकस कर लिया है, या आप मैश भी कर सकते हैं। इसे हम मिक्स कर देंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच मैंने अमचूर पाउडर लिया है, आप चाहें तो चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच हम नमक डाल लेंगे या स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को।
देखिए, अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल लेंगे जिससे और भी बढ़िया फ्लेवर आए और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो इसे भी मिक्स कर लेते हैं। बस स्टफिंग हमारी तैयार है। इसे हम दो मिनट के लिए ढककर ऐसे ही रख देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। अब ढक के इसे रख देते हैं ताकि मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ, अच्छे से पक जाए, क्योंकि मटर को हमने पकाया नहीं है। बस दो मिनट लो फ्लेम पर रखने से अच्छे से पक जाएँगी। दो मिनट हो गए हैं। देखिए, बिल्कुल अच्छे से हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और स्टफिंग को एकदम ठंडा करेंगे। जब भी हम कोई पराठे बनाएँ तो जो हम स्टफ़ करेंगे उसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो अब आटे को चेक कर लेते हैं। इसे एक से दो मिनट और मसल मसल कर हम चिकना कर लेंगे अच्छे से। और जितने हमें बड़े पराठे बनाने हैं, उसी के अनुसार इसमें से हम लोइयाँ तोड़ लेंगे। देखिए, ऐसे हम सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब एक लोई लेंगे और उसे सूखे आटे पर अच्छे से लपेट लेंगे और इसे हम थोड़ा सा बेल लेंगे। ज़्यादा नहीं बेलना है रोटी की तरह, हल्का सा कम रखना है। अब स्टफिंग, खूब सारी स्टफिंग हम इस पर रखेंगे, क्योंकि कोई भी पराठे बनाए खूब सारी स्टफिंग होगी तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो इसे ऐसे उठाकर फोल्ड करते जाएँगे और अच्छे से बंद करके जो भी एक्स्ट्रा आटा होगा या तो आप निकाल दीजिए या ऐसे ही प्रेस कर दीजिए। अब हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे और जिस साइड से हमने पराठे को बंद किया था उसी साइड से अगर आप बेलेंगे तो पराठे कभी भी फटेंगे नहीं। तो अच्छे से हम इसे बेल लेते हैं। मैं यहाँ बड़े बड़े पराठे बना रही हूँ क्योंकि खूब सारी हम स्टफिंग भरते हैं इसमें, तो कोई भी पराठे बनाए तो थोड़े बड़े बड़े ही बनाएं। इसे प्लेट में निकालेंगे और बेल लेते हैं। एक और बेल लेंगे, थोड़ा सा बेल के, और फिर हम इसमें स्टफिंग रख देंगे और इसे अच्छे से फोल्ड करते हुए ऐसे बंद कर देंगे और एक्स्ट्रा आटे को ऐसे प्रेस कर देंगे। अब इसे बेल लेते हैं। जिस साइड से हम पराठे को बंद करें उसी साइड से बेलें। अब इसे सेक लेते हैं। तो तवा अच्छे से गर्म हो गया है, डाल लेते हैं पराठे को। देखिए पराठे का हल्का हल्का कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसे पलट लेते हैं और घी लगाकर इसे सेक लेते हैं। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं या बटर ले सकते हैं, जो भी चीज़ आपको पसंद हो उसी में आप इसे सेक लीजिए। मैं यहाँ घी में सेक रही हूँ। घी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पराठे बनते हैं। तो दोनों तरफ से हम घी लगाकर अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेक लेंगे। अच्छा सा क्रिस्प आने तक हम इसे सेक लेंगे और एकदम फूले फूले पराठे बनकर तैयार होंगे।
एक भी पराठा आपका फटेगा नहीं, बिल्कुल भी एकदम फूले फूले पराठे बनकर तैयार होंगे। तो दोनों तरफ़ से हम अच्छे से इसे सेक लेंगे। ये अच्छे से हो गया। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही अच्छा क्रिस्प आया है। अब दूसरा पराठा हम सेक लेंगे ऐसे ही, घी लगाएँगे अच्छे से और दोनों तरफ़ पलट पलट कर हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। अगर आपको कम तेल या घी पसंद है तो आप कम भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए एकदम फूले फूले बनकर तैयार होंगे। एक भी पराठा ऐसा नहीं बनेगा जो फूलेगा नहीं। देखिए तो ऐसे ही बना लेंगे सारे। देखिए मैंने पराठा बना लिया है, कट करके मैं दिखा रही हूँ आपको। खूब सारी इसमें स्टफिंग भरी हुई है, एकदम सॉफ्ट ये पराठे बनकर तैयार होते हैं। देखिए मक्खन के साथ इसे रायते के साथ एंजॉय कर सकते हैं, या मैंने लहसुनी चटनी बनाई थी उसके साथ एंजॉय कर सकते हैं, या अचार के साथ आप खा सकते हैं, या ऐसे ही फोल्ड करके भी आप खाएँगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो आप भी बनाइए, खाइए और अपने एक्सपीरियंस प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।